दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 10 फरवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति को अधिसूचित किया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में कहाँ अरबी एकेडमी का उद्घाटन किया जाएगा? तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मुंबई में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश के खिलाड़ी कामरान अकमल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कामरान अकमल बांग्लादेश के क्रिकेट खिलाड़ी हैं, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसे दुनिया की सबसे प्रशंसित कंपनियों की सूची में शामिल किया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों, तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा टीसीएस को, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, हाल ही में किसने मद्रास उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों राइट आंसर रहेगा विक्टोरिया गोरी, यानी कि option C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी कर्नाटक, यानी कि B is the right answer. ये आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो का PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study App को डाउनलोड कर लीजिएगा और करंट अफेयर वाले सेक्शन में जाकर के आप Daily Current Affairs का PDF ले सकते हैं। बाकी की यूट्यूब वीडियो का भी PDF आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं, यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जाकर के। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो ऐप को फाइव स्टार की रेटिंग जरूर करिएगा। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, जिसमें सारे सब्जेक्ट को कवर किया गया है, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, ये आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में म्यांमार और किस देश ने परमाणु ऊर्जा विकसित करने के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताइएगा। छठा क्वेश्चन रहेगा आपका राइट आंसर ऑप्शन ए रूस के साथ में, यानी कि A is the right answer.
अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन दोस्तों हो जाएगा राखी कपूर जी ने, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट आता है, हाल ही में मिंत्रा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है ऑप्शन सी रणबीर कपूर को, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, हाल ही में सबसे अधिक चंद्रमाओं वाला ग्रह कौन सा बना है? तो मेरे प्यारे दोस्तों सबसे अधिक चंद्रमाओं वाला ग्रह कौन सा बना है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी बृहस्पति, यानी कि C is the right answer, ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों बृहस्पति की अगर मैं बात करूं तो 92 यहाँ पर मून्स हो चुके हैं, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में जनवरी में लापता हुए रेडियो एक्टिव कैप्सूल को किस देश ने खोज निकाला है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा। देखिए दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑस्ट्रेलिया, यानी कि option C is the right answer. Next question आता है ग्यारहवा, राजस्थान उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश फरवरी 2023 में किसे नियुक्त किया गया? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल न्यायमूर्ति पंकज मित्तल, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने परमाणु संयंत्र में परीक्षण करने के लिए दुनिया का पहला सुपर चुंबक विकसित किया है? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, यहाँ पर दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम ने, ठीक है, B is the right answer, ये आपको याद रखना है। और देखिए अगर आपको हमारा ये सेशन पसंद आता है प्यारे दोस्तों तो इसको ज़रूर लाइक किया करें, अपने दोस्तों के साथ में जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, भाई बहन, उन तक भी शेयर कर दिया करें, क्योंकि केवल 10 मिनट में मैं आपको रेगुलर हर रोज़ दोस्तों वीडियो लेकर आता हूँ और पूरी करंट अफेयर कवर कराता हूँ, तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट जरूर करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, राष्ट्रीय ना, नाट्य विद्यालय द्वारा भारत रंग महोत्सव का कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया? तो तेरहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बाईसवां संस्करण, यानी कि B is the right answer, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम में निम्न में से कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही, महाराष्ट्र दोस्तों इसमें शीर्ष स्थान पर आया, यानी कि D is the right answer. Question number fifteen है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार किस देश को लगातार पांचवें वर्ष दुनिया का सबसे खुशहाल देश घोषित किया गया है?
तो 15 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा फिनलैंड को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 है दोस्तों, इसरो नासा निसार उपग्रह भारत से किस महीने में लॉन्च किया जाएगा? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन बी सितंबर महीने में दोस्तों लॉन्च किया जाएगा, तो यानी कि B is the right answer. Question number 17 है, देश भर में डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए 9 फरवरी को डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किसने किया? तो क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? अश्विनी वैष्णव जी ने, यानी कि C is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 है, हाल ही में विश्व के सबसे प्रतिभाशाली छात्रों की सूची में सर्वोच्च स्कोर किसने हासिल किया है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा नताशा पेरियान यागम, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, रिलायंस जियो और जीएसएमए ने भारत में किस कार्यक्रम का अनावरण किया है? दोस्तों 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डिजिटल कौशल कार्यक्रम, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाल ही में किसे plant based meat brand Uncrave ने एम्बेसडर बनाया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा वीर दास जी को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। ये तो हो गए हमारे 20 करंट अफेयर। अब एक क्वेश्चन जो कि दोस्तों हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्वेश्चन है, हाल ही में किसने छठे वर्ष A D, sorry, A T D best award 2023 जीता है? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएगा, जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा और इसके लिए मैं आपको कुछ सेकंड का समय देता हूँ। I hope कि आप सभी ने दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दिया होगा। भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. जो कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, वैश्विक दूध उत्पादन में 24% योगदान देने वाला दुनिया का सबसे अधिक दूध उत्पादक वाला देश कौन सा बना है? दोस्तों राइट आंसर भारत रहेगा। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखना क्योंकि एग्जाम में 100% पूछा जा सकता है। इस PDF को आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे ऐप से, Only Top Study app पर जाइएगा, करंट अफेयर वाले सेक्शन में जाके आप आज की PDF को डाउनलोड कर पाएंगे। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी PDF है दोस्तों, ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट पे विजिट करना है। इसमें सारे सब्जेक्ट है दोस्तों, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK। और आप हमारी वेबसाइट पे जाकर के ये PDF परचेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर से भी आप इस PDF को ले सकते हैं, लिंक हम भेज देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो आप लोग मिस ना करें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना।